Hey guys, welcome to our channel उत्राखंड धरोहर अपनों की where we are trying to showcase the rich culture and heritage of उत्राखंड to the world Guys, previous video में हमने बात की थी उत्राखंड की एक traditional house architecture के बारे में और अब इस video में हम जानेंगे उत्राखंड की best architectural buildings के बारे में So let's start, but before start, please subscribe our channel and don't forget to hit the bell icon No.1 Rajabhavan Nainital Situated in the Nainital district of उत्राखंड, Rajabhavan is the official residence of the governor of उत्राखंड It is a British era building and now a national heritage इसको डिजाइन किया था सर्फ Frederick William Stevens ने इन होने मुबई का शत्राखंड सिवाजी टामिनस भी डिजाइन किया था इसका construction स्टार्ट हुआ था 27 April 1897 को और यह बिल्डिंग बनका तयार वी तीन साल बाद यानी 1900 में इस बिल्डिंग का प्लान इंगलिश के लेटर ए के समान है नमबर 2 FRI देहरादून उत्राखंड की राजधानी देहरादून में 550 hectare में फैली Forest Research Institute की में बिल्डिंग कम्बाइन करती है क्रीशू रोमन एंड कलोनियल स्टाइल अर्टिटेक्टर को इसे डिजाइन किया गया था C.Z.Bloomfieldwara and it was inaugurated in 1929. It is now a National Heritage Site. As the largest purely brick structure in the world, इस बिल्डिंग का नाम Guinness Book of World Record में भी दर्ज है IIT Roorki उत्राखंड की कैपिटल देहरादून से 70 किलोमेटर दूर इसे रुड़की ने देश का पहला टेक्निकल इंस्टिटूट है IIT Roorki इस बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था 1852 में और इसे डिजाइन किया था इस थॉम्सन में इसे बनाया गया है रेंसा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्टर में यह एशिया का भी सबसे ओल्डेस टेक्निकल इंस्टिटूट है इस बिल्डिंग और इस बिल्डिंग का नाम पर रखा गया है तो ब्रिटिश आर्किटेक्टर के हिसाब से बनाई गया है इट वस बिल्ड इं 1930 और डिजाइंड बाई रॉबर टॉर रसे आयमेरिका एरिया 1400 एकड में फैला हुआ है नमबर फाइव डोल आश्रम अल्मूरा अल्मूरा सहर से लगभग 40 किलोमेटर की दूरी पर हिमाले की गोर में जंगलों के भी सांत वादियों में बसा हुआ है ब्यूटिफुल डोल आश्रम यहां इस्टैबलीश हुआ था 1990 में इस आश्रम की खुब सूर्ती हर किसी को स्तब्ध कर देती है नैनी ताल में इस्थिज्जामा मस्जिद एक आर्खिटेक्चरल मास्टरपीस है इसका कंस्ट्रक्शन 1882 में किया गया था यह ब्रिटिश आमी में सामिल मुस्लिम लोगों के लिए बनाई गई थी यह जानी जाती है अपने इस्लामिक स्टाइल ओफ आर्खिटेक्चर के लिए इस मस्जिद का गुमबद और इंटीरियर अरेविक स्टाइल में कार्व किया गया है जो कि इसकी खुबसूरती में चार चाद लगाते हैं अल्मोरा सहर से 19 किलोमिटर दूर इस्थित सूर्य मंदिर कठारमन एक्जैम्पल है दस्वी सताबदी के आर्खिटेक्चर का यहाँ मंदिर अपने युनीक आर्खिटेक्चर स्टाइल के लिए जाना जाता है यहाँ कत्यूरी शैली में बनाया गया है इस मंदिर का फ्रंट इस्थ की ओर इस प्रकार बनाया गया है कि सूर्य की पहरी किरण सिवलिंग पर पड़ती है पत्थरों से बनी दिवारें तथा दिवारों पर की गई चित्रकारी और ब्यूटिफुल पिलकाविंग इसे और भी अट्रेक्टिव बनाती है यहां छोटे-छोटे 44 मंदिर बनाये गए हैं उत्राखंट की अन्य मंदिर जोकि कत्यूरी शैली में हैं बैजनात, बागनात, जागेश्वर मंदिर समूर, केदारनात इसी कत्यूरी शैली में बनाये गए हैं कैसा लगा आपको यह वीडियो में कमें शेक्शन में जरूर बताएं लाइक इस लाइक वीडियो शेयर दिस वीडियो और सब्सक्राइब चैनल और दोंट फगेट तो लिए लाइपन, थैंक यू